दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज है क्लास नंबर सिक्स। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं, यानी कि सेशन 2021 और 22 में जो भी जिन सभी छात्रों का, यानी कि जिन भी कॉलेज छात्रों का परीक्षा होने वाला है, एग्जाम होने वाला है, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। ये सारे क्वेश्चन जो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, क्वेश्चन और आंसर भी उसका, ये सारे ये सारे जो हैं वो पिछले साल में कई बार ये सारे क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं एग्जाम में। तो ध्यान से समझिएगा, एक एक क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। हो सकता है इसमें से कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी आ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और आपको सारी जानकारी हम देंगे। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कल थोड़ा टाइम नहीं मिल पाया, इसलिए कल वीडियो अपलोड नहीं हो पाई, इसके लिए सॉरी। फिलहाल आज से फिर से हम कंटिन्यू क्लास करेंगे और देखते हैं कि आज के वीडियो में कौन से टॉप लेवल के क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो भी यूनिवर्सिटी और कॉलेज के जो छात्र हैं उनके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हालांकि हम ट्रिपल सी से संबंधित भी क्वेश्चन बनाते हैं, इसलिए यहाँ पर ट्रिपल सी क्वेश्चन आंसर लिखा है, तो कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग, ओके। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन है। लगभग मैंने आपको सभी को पहले बता दिया इस चैनल के माध्यम से सभी यूनिवर्सिटी और सभी कॉलेज के छात्र के लिए और सभी सब्जेक्ट के लिए, चाहे बीए हो, चाहे बीएससी हो, चाहे बीकॉम, सभी के मॉडल पे क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड कराए जाएंगे। लेकिन बस बढ़ते ही आपको लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। डे बाय डे बाय हम आप सभी को कोशिश करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मॉडल क्वेश्चन पेपर आप तक प्रोवाइड करें और सभी कोर्स के करेंगे हम, ठीक है। वो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA Hindi मॉडल क्वेश्चन के बारे में, जो कि आज का जो पेपर है वो सेकेंड पेपर, आप सभी को मालूम है हिंदी में दो एग्जाम होते हैं, फर्स्ट पेपर और सेकेंड पेपर। तो हम बात करेंगे आज सेकेंड पेपर की, ठीक है। तो सेकेंड पेपर में जो आते हैं वो प्रताप नारायण मिश्र जी से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है वो प्रताप नारायण मिश्र जी से इंक्लूडेड है, यानी कि हम पढ़ते हैं क्वेश्चन और इसका आंसर भी आपको बताएंगे। आप लोग को मालूम होगा क्वेश्चन का आंसर, तो बेशक आप लोग भी बता सकते हैं कमेंट में, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि प्रताप नारायण मिश्र का जन्म कहाँ हुआ था। ये सारे अगर क्वेश्चन आप पढ़ के जाते हैं जो मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आपके पाँच छः पाँच से छः नंबर तो क्लियर ही क्लियर हो जाएंगे, ओके। नंबर एक है क्वेश्चन की प्रताप नारायण मिश्र का जन्म कहाँ हुआ था? गोंडा, उन्नाव जिले, शाहजहाँ और कटक। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जिन छात्रों को मालूम है बेशक कमेंट में बताएंगे, नहीं मालूम है तब भी आप लोग कुछ गेस्ट जरूर करिएगा, ठीक है। इनका जो जन्म हुआ था, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इनका जो जन्म हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? उन्नाव जिले में हुआ था, ठीक है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, प्रताप नारायण मिश्र का जन्म, ध्यान रखिएगा उन्नाव जिले में। अगला क्वेश्चन है कि प्रताप नारायण मिश्र का जन्म किस सन में हुआ था? ऑप्शन मिल जाएंगे अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ सत्तर, अठारह सौ सत्तासी। तो प्रताप नारायण मिश्र का जो जन्म हुआ था वो सन अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ध्यान से समझिएगा, बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं इसमें। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रताप नारायण मिश्र किस युग के निबंधकार हैं, यानी कि प्रताप नारायण मिश्र आप सभी कह सकते हैं कि निबंधकार हैं, और यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है किस युग के हैं। ऑप्शन मिल जाएंगे द्विवेदी युग, भारतेंदु युग, छायावादी युग, प्रगतिवादी युग, ओके। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारतेंदु युग के, ठीक है, प्रताप नारायण मिश्र जी निबंधकार हैं, ओके। अगला क्वेश्चन है कि मन की लहर किसकी कृति है? रामचंद्र शुक्ल की, प्रताप नारायण मिश्र की, हजारी प्रसाद की, रामकुमार वर्मा की। आपके जानकारी के लिए बता दें हम कि जो प्रताप नारायण मिश्र की है वो मन की लहर, ठीक है, इनकी कृति है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर बी, टिक कर दीजिए इस पर बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि ब्राह्मण नामक पत्र का संपादन किसने किया? भारतेंदु, डॉक्टर जगमोहन ने, प्रेमघन ने, प्रताप नारायण मिश्र जी ने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ब्राह्मण नामक पत्र का संपादन प्रताप नारायण मिश्र जी ने किया था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। हो सकता है आपके एग्जाम में प्रताप नारायण ही लिख के आ जाए तो कंफ्यूज हो मत, कंफ्यूज मत होइएगा, वो प्रताप नारायण मिश्र जी हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निबंधकार के अनुसार, ठीक है, ईश्वरा ईश्वराधन के लिए कौन सा उपादान अति महत्वपूर्ण है? नंबर एक है तप, प्रतिमा, दया, दान। तो क्वेश्चन में आपको लोगों को ऑप्शन मिल ही गए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रतिमा, ठीक है। तो किस पे क्लिक करेंगे हम? प्रतिमा पे, ओके। अगला क्वेश्चन क्या है, पढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निबंधकार के अनुसार पूजा का क्या अर्थ है? नंबर एक परोपकार, प्रसन्नता, सत्कार, दुत्कार। तो निबंधकार के अनुसार जो पूजा का अर्थ होता है वो होता है सत्कार, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ओके। हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि आपके पाठ्यक्रम में प्रताप नारायण मिश्र का कौन सा निबंध है, यानी कि जो बीए के जो छात्र हैं उनके जो पाठ में या फिर उनके बुक में जो प्रताप नारायण मिश्र जी का जो एक निबंध है वो कौन सा है, उसका क्या नाम है? ऑप्शन मिल जाएगा वीरता, ईश्वर की मूर्ति, उत्साह, कुटज। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ईश्वर की मूर्ति, इसलिए राइट आंसर पे हम क्लिक करेंगे बी पे, ओके। बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, पढ़ते हैं। लिखा है कि बात निबंध किसका है? पंत का, मिश्र का, प्रसाद का, निराला था। तो ये इनके सर नेम है, तो ध्यान रखिएगा इस तरह के थोड़ा कंफ्यूज क्रिएट करने वाले क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे और आते ही आते भी हैं। तो बात निबंध किसका है, तो आप लोग सर नेम से क्या समझेंगे, कौन? पंत, मिश्र, प्रसाद, निराला, यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के बारे में बात हो रही है। नीचे दूसरे जी दूसरे जी हैं जयशंकर प्रसाद जी और मिश्र जी, आप सभी समझ गए हैं कि प्रताप नारायण मिश्र जी और पंत जी को आप सभी को मालूम है कि, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मिश्र जी, यानी कि प्रताप नारायण मिश्र। अगला क्वेश्चन है कि वेदों में ईश्वर के किस स्वरूप का वर्णन हुआ? जो वेदों हैं, वेद हैं, उसमें ईश्वर के किस स्वरूप का वर्णन हुआ? तो इसमें लिखा ऑप्शन है कि सूक्ष्म, बी नंबर अति सूक्ष्म, सी नंबर विराट, डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी विराट, ठीक है। वेदों में ईश्वर की विराट स्वरूप का वर्णन हुआ है, ओके।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ईश्वर की मूर्ति निबंध की भाषा किस युग की भाषा से मेल खाती है? ऑप्शन मिल जाएंगे कलयुग, छायावादी युग, भारतेंदु युग और द्विवेदी युग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारतेंदु युग। ईश्वर की मूर्ति निबंध की भाषा है वो भारतेंदु युग की भाषा से मेल खाती है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारतेंदु युग। अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों हम बढ़ेंगे। लिखा है कि ईश्वर की मूर्ति निबंधकार के अनुसार ईश्वर के आदम को किस स्वरूप में बनाया है? ऑप्शन है शैतान, दूसरे के, अपने, हैवान के। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अपने। ठीक है, अपने। अगला क्वेश्चन क्या है कि दिवा, दी, दिवाली में उपासना निबंध में कौन सी शैली प्रयुक्त है? समास शैली, व्यास शैली, चित्रात्मक शैली और तरंग शैली। जब आप प्रताप नारायण मिश्र के जो लेसन है या पाठ उसमें जब पढ़ेंगे उनके संबंधित जितने भी कृतियां हैं उनके बारे में, तो वहाँ पर एक क्वेश्चन आपको लोगों को बन जाएगा, दिवाली में कौन सी उपासना निबंध, दिवाली में उपासना संबंध में कौन सी शैली प्रयुक्त है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तरंग शैली। ओके, क्लिक करेंगे डी पे। अगला क्वेश्चन है कि ईश्वर की मूर्ति शीर्षक निबंध किस शैली, सॉरी फिर से क्वेश्चन पढ़ेंगे हम। ईश्वर की मूर्ति शीर्षक निबंध की शैली किस प्रकार की है? नंबर एक विचार प्रधान है, हास्य व्यंग है, का और खा दोनों, डी है, इनमें से कोई नहीं। तो ईश्वर की मूर्ति जो शीर्षक निबंध है वो विचार प्रधान और हास्य व्यंग दोनों ठीक प्रकार की शैली इसमें पाई जाती है, शैली है। तो इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, का और खा दोनों। ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज क्रिएट करने वाले क्वेश्चन आएंगे तो आप लोग समझ के उसका आंसर दीजिएगा। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा दोनों, विचार प्रधान और हास्य व्यंग का और खा दोनों। अगला क्वेश्चन है कि लेखन कला में प्रताप नारायण मिश्र किसे अपना आदर्श मानते हैं? हजारी प्रसाद द्विवेदी को, भारतेंदु हरिश्चंद्र को, महावीर प्रसाद जी को और आचार्य रामचंद्र शुक्ल को। तो क्वेश्चन को जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B, Bharatendu Harishchandra को मानते हैं। ठीक है, आदर्श अपना। क्लिक करेंगे बी पे। अगला क्वेश्चन है कि दन सॉरी दांत नामक निबंध में मिश्र जी ने किस शैली का प्रयोग किया है? तरंग, चित्रात्मक, समास, कला। तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें इन्होंने जो प्रयुक्त किया है वो किया है चित्रात्मक, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि धोखा वृद्ध निबंध किसका है? नंबर एक प्रताप नारायण मिश्र, जैनेन्द्र, यशपाल यज्ञ। तो आप सभी को राइट आंसर मालूम हो गया होगा कि इस वीडियो में किसके बारे में बात कर रहे हैं, प्रताप नारायण मिश्र, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ओके, अगला क्वेश्चन है कि अगला क्वेश्चन प्रताप नारायण मिश्र का जन्म कहाँ हुआ था? ये क्वेश्चन थोड़ा मिसटाइप हुआ है दोस्तों, तो उसके लिए मैं सॉरी आप लोगों से चाहता हूँ, फिर आप लोग इसे समझ लीजिएगा, ये थोड़ा टाइप करना मिस हो गया है। फिलहाल दोस्तों आज इस वीडियो में मैंने पूरे पूरे जो है वो 18 इनसे संबंधित, यानी कि श्री जो हमारे प्रताप नारायण मिश्र जी हैं, इनसे संबंधित मैंने पूरे 18 क्वेश्चन इंक्लूडेड किए थे, जो कि टॉप लेवल के थे, जो कि पूरे टॉप लेवल के क्वेश्चन थे। ये सारे आपके एग्जाम में कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, इसलिए मैंने ये टॉप लेवल के रखे हैं। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। और भी क्वेश्चन प्रताप नारायण मिश्र जी से बनते हैं, ठीक है, लेकिन उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो जब बनाऊंगा, ठीक है, तो उसमें इंक्लूड करूंगा पूरे 50 क्वेश्चन। फिलहाल ये टॉप लेवल के थे, अभी के लिए आप लोग इनको रट लीजिएगा, ठीक है। अगर आपके ज़्यादा कमेंट आएंगे तो मैं 50 क्वेश्चन भी बनाऊंगा, तो इसलिए आप लोग कमेंट करिएगा और वीडियो को लाइक करिए। कोई क्वेश्चन है किसी भी सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर चाहिए तो कमेंट करिए, हम उसका रिप्लाई भी देंगे और आपके मॉडल पेपर भी हम प्रोवाइड करेंगे वीडियो के जरिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।